स्वीट्स की दुकान में भीशन आग लगी है और आग बुझाने के लिए दमकल विभाग की गाड़ियां जुटी हुई है यह बड़ी खबर आपको बता रहे हैं अलवर से इस वक्त की आसपास के शेत्र में हलकम मच गया है शॉट सर्किट से आग लगने कारण बताया जा रहा है कनया स्वीट्स की दुकान में यह आग लगी है दमकल विभाग की कई गाड़ियां आग बुझाने का प्रयास कर रही है तस्वीर आप टीवी स्क्रीन पर देख रहे हैं कितनी भीशन यह आग लगी है और तमाम जो दमकल विभाग की गाड़ियां है वो मौके पर पहुची है आग बुझाने का प्रयास किया जा रहा है शॉट सर्किट से आग लगने बताया जा रहा है प्रमुख कारण सामने निकल कर आया है कनया स्वीट्स की दुकान है अलवर में और वहाँ पर आग लग गई है लोग की भीड़ भी दिखाई दे रही है और आप ये देख सकते हैं दुकान में कितनी भीशन आग होगी कि फिलहाल दमकल की कई गाड़ियां मौके पर मौझूद है और आजपास के शेत्रों में हलकम मचा हुआ है सायोगी नितिन हमारे साथ फोन लाइन पर जुड़े हुए है नितिन आग लगने कारण शौट सर्किट बताया जा रहा है फिलहाल कि आग को बुझा लिया गया है या कितना समय और लग सकता है जी मैं आपको बताना चाहूँगा शौट सर्किट बताया जा रहा है लेकिन दुवान में आग लगने से करी 15 अलाज रुसे का नुश्हान हो चुका है पुरा फरनीचर जल चुका है पूरी जो मिठाई है वो भी चल चुकी है साथ में जैसे ही या पर आग की सूचना पुलिस को लगी पुलिस मोके पर पहुची दंकल की गारी आई तरीफ आद देले जैदिक की जो गारी आए वो आग पर गाबू पाया गया है और यहाँ पर जो है आधबाद के छेतर में जिजिली की जो लाइस है वो भी बंद कर दी गई थी और काज में मोके पर परसासन भी पहुचा है और पूरे मामले की जास्ट की जा रही है बहुत बहुत शुक्र रहने तेने इस पूरी जानकारी के लिए